हेलो दोस्तों, मेरा नाम गफ़ार है और मेरे चैनल का नाम gaffar tech है। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो डिज़ाइन मैं लेके आया हूँ बिल्कुल न्यू है और मार्केट में बिल्कुल न्यू चला है। और मैं सबसे पहले आपको अपने चैनल पे जो मेरे अपने दोस्त हैं उनके लिए, जो पेंटर भाई हैं मेरे साथ में जुड़े हुए, उनके लिए मैं सबसे पहले ये डिज़ाइन लेके आया हूँ। तो दोस्तों ये जो स्टैंडर्ड हमने डाली है, तो ये स्टैंडर्ड जो थी हमारी ऑरेंज कलर की थी और माल हमारा दस किलो का है और एरिया हमारा पैंतीस से चालीस फीट एरिया है। जो हमारा रस्टिक का, जो रस्टिक का है, ये रस्टिक टाइगर कोट, रस्टिक यानी टाइगर का माल है, टाइगर कोट। और जो माल है इसके अंदर वो है रस्टिक, जिससे हम रस्टिक का डिज़ाइन निकालते हैं वो है ये। और ये एरिया हमारी एक बोरी सत्तर से अस्सी फीट यानी अस्सी फीट एरिया निकाल देती है। पच्चीस किलो की बोरी होती है ये और अस्सी फीट एरिया निकालती है। और इसमें हमने आपको बता ही दिया कि ऑरेंज स्टेनर मिलाया था इसके अंदर। इसमें आपको पेंट मारने की ज़रूरत नहीं रहती, बस कलर मिलाओ और दीवार पर सीधा चढ़ा दो। और दस किलो माल था हमारा ये, और इसमें हमने आधा लीटर पानी मिलाया है, सिर्फ आधा लीटर। और अगर आपको लगता है कि आपको ज़्यादा मतलब बीस किलो माल है, पच्चीस किलो, तो आप कुछ कमती पौन लीटर या एक लीटर माल पानी, सॉरी पानी मिला सकते हैं। सात सौ ग्राम या फिर वन लीटर पानी मिला सकते हैं। अगर ज़्यादा टाइट हुआ आपका माल, बाई चांस ऐसा होता है कि बोरी के अंदर टाइट माल निकल जाता है, तो मैक्सिमम एक लीटर मिलाना पड़ जाता है। तो उसका माल जो हमारे पास था ये थोड़ा टाइट था, तो हमने आधा लीटर करीब इसमें पानी मिलाया था। और वैसे ही आप कर सकते हो। और ये टूल जो है, आप टूल जो देख रहे हैं, जिस टूल से हम कर रहे हैं, इसको बोलते हैं हम चाबुक। और ये होता है हमारा प्लास्टिक का। इससे आप माल चढ़ा भी सकते हो और डिज़ाइन आप निकाल भी सकते हो। मतलब इसी से माल चढ़ाओ आप और इसी से आप आराम के साथ डिज़ाइन निकाल सकते हो। तो दोस्तों माल आपने किस तरह का चढ़ाना है वो आपको मैं बता देता हूँ। जैसे कि आपको दिख रहा है इसके इसमें माल हमने किस तरह चढ़ाया है, तो मैं बता देता हूँ। क्योंकि माल हमने इसी तरह से इतना ही पतला चढ़ाना है जिससे कि हमारे गुरमाला में हमारा दाना टच हो। और इस हिसाब से हमने माल खींचना है, इसका इकसार करना है, जिससे कि हमारे जो गुरमाला है और दीवार की जो बीच, दीवार की और गुरमाला की जो दूरी है हमारी और बीच में हमारा माल, तो वो आपस में दाना गुरमाला के साथ और दीवार के साथ टच हो चुके, टच हो जाए और उसमें ये नहीं हो कि मोटा हमने माल लगा दिया और फिर बाद में हम गुरमाला से डिज़ाइन अगर इसका निकालेंगे तो वो डिज़ाइन नहीं निकलेगा। मैं आपको बता देता हूँ फिर, क्योंकि आपका माल इकट्ठा हो जाएगा और आपका माल इकट्ठा होने की वजह से ये ख़राब हो जाएगा। तो मैं इसीलिए आपको बता रहा हूँ कि माल उतना ही रखिएगा जितना कि इसे ज़रूरत है। मतलब बहुत पतली लेयर रखनी है आपने कि दाना जो है गुरमाला के बीच टकराना चाहिए, गुरमाला से और तुम्हारी दीवार से टकराना चाहिए। अगर आप मोटी लेयर चढ़ाओगे तो आपका डिज़ाइन नहीं निकलेगा। अभी आपको दोबारा फिर समझा रहा हूँ मैं। और आपको एक बात और बता देता हूँ मैं, ये ज़्यादा कठिन नहीं है, बहुत आसान बनाना है। और इसको एक बार आप ट्राई करोगे तो ये आ जाएगा। टाइगर कोट का माल है और टाइगर जो कोट कंपनी है वो माल थोड़ा मोटा बनाती है इसका। एक कंपनी और भी है हमारी सनर्जी है बी एस सी, वो थोड़ा उसका मोटा नहीं होता, बारीक दाना होता है तो उसमें थोड़ा ज़्यादा बेहतर निकलता है। इसका थोड़ा मोटे दाने की वजह से थोड़ा डिज़ाइन भी मोटा ही निकलता है। और जो हमारा सनर्जी या बी एस सी की या एशियन की कंपनियां हैं, उनका अगर हम माल रस्टिक का लेते हैं तो वो थोड़ा बारीक डिज़ाइन निकालती हैं। तो जैसे कि दोस्तों आप देख रहे हो कितना सारा मोटा माल मतलब है ये दाना इसका, और इतना ही मोटा इसका डिज़ाइन निकल रहा है। तो इसमें जो है जैसे कि माल मोटा होता है उसी की वजह से मतलब हमारा जो डिज़ाइन है ना वो भी मोटा ही निकलता है। तो आप कभी अगर टाइगर कोट का माल लेके आएंगे और मोटा डिज़ाइन निकल निकलेगा तो आप घबराइएगा ना, ना ही आप टेंशन लीजिएगा, क्योंकि ये डिज़ाइन निकलने के बाद ये बहुत खूबसूरत लगता है। और अभी मैं दिखा देता हूँ, दिखा दूँगा, ये सीधा डिज़ाइन है हमारा। और उसके बाद जो हमने जो डिज़ाइन का जो नाम रखा है इसका, वो सोरली सर्कल है, सोरली सर्कल है और बहुत शानदार डिज़ाइन निकला है। आप एक बार कोशिश ज़रूर करना। अगर आपको लगता है कि हमारे पे नहीं आ रहा है ये, तो सुबह दस बजे से शाम छः बजे तक कभी भी किसी टाइम भी आप मुझे कॉल कर सकते हैं। और मैं अपना नंबर टाइटल में और डिस्क्रिप्शन में नंबर दे देता हूँ। और आपको यही नंबर मेरा व्हाट्सएप है, ये मेरा पर्सनल नंबर है और यही व्हाट्सएप नंबर है। तो आपको पता चल जाएगा कि ये किस तरह से हो रहा है, किस तरह से नहीं हो रहा है। आप खुद एक बार पूरी वीडियो देखोगे तो आपकी समझ में आ जाएगा। लास्ट तक देखोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, अध भर में मत छोड़ना। और वैसे भी मैंने ये दो लाइनें बोली हैं वो थोड़ा सा बीच में आके बोली हैं, तो इस बात का ध्यान देना। तो अच्छी तरह से डिज़ाइन अगर बनाना है तो ये मेरी वीडियो अच्छी तरह से देखनी होगी आपको और समझनी होगी।
तो मैंने आपको बता ही दिया है कि इसमें मैंने कलर कौन सा मिलाया था, ऑरेंज कलर मिलाया था। और टाइगर कोट का हमारा माल है ये, और इसका मोटा ही डिज़ाइन निकलता है। तो दोस्तों देख सकते हो कितना मोटा डिज़ाइन निकला है इसका, ये देखो आप। और इससे मोटा ही डिज़ाइन निकलता है, पतला डिज़ाइन नहीं निकलता है। मोटा दाना काफ़ी होता है ना इसका, इस करके। तो दोस्तों ये हमारा एक लीटर प्लास्टिक पेंट का ढक्कन है, रॉयल का भी मिल जाएगा आपको। तो इससे हमने फीस वाला डिज़ाइन निकाला है, जैसे फीस निकालते हैं हम, फीस वो निकाला है। और जो इसके ऊपर जो माल लग जाता है ना, उसको आपको हर एक बार आपको साफ़ करना पड़ेगा, नहीं तो आपके डिज़ाइन में सफाई नहीं आएगी और डिज़ाइन आपका ख़राब हो जाएगा। तो जिस तरह से मैंने आपको दिखा रहा हूँ वैसे ही आपको ये करना है, और बहुत ही इजी है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, बहुत कठिन नहीं है, और तो मतलब आसान है। और आपको बता देता हूँ, इसमें पेंट मारने की ज़रूरत नहीं होती, बस ऐसे ही बहुत अच्छा लगता है ये। और दीवार की आपकी लुक पूरी प्रॉपर निकल के आएगी और बहुत शानदार लुक देता है ये। तो आप अगर माल लेके आओगे तो आप कलर घर पे मिला सकते हो, नो प्रॉब्लम, कोई नुकसान नहीं होगा आपकी दीवार को, ना ही आपके डिज़ाइन को और ना ही आपको। और मैंने पीछे आपको बताया था ये गुरमाला जो हमारी है वो प्लास्टिक की है। जब हमारा डिज़ाइन निकल जाता है तो कहीं पे ऊंचा नीचा हो रहता है ये। जब सर्कल हम बनाते हैं तो कहीं पे ओबड़ खाबड़ हो जाता है, मतलब ऊंचा नीचा निकल के आ जाता है। तो उसको हमने राउंड राउंड, मतलब सीधा नहीं हिलाना, राउंड राउंड मतलब गोल गोल घुमाना है। और उसको हल्के हल्के हाथ से, बहुत हल्के हाथ से और गीले गीले पे ही करना है ये। तो वो जो उठा हुआ जो हमारा माल है वो हमारा प्लेन हो जाएगा और डिज़ाइन हमारी डिज़ाइन की जो लुक है वो ये आ जाएगी। तो डिज़ाइन की लुक आपको कैसी लगी है, किस तरह की लगी और किस तरह का ये डिज़ाइन लगा, तो मुझे ज़रूर बताएं कमेंट करके। और जो हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब तो ज़रूर करें और लाइक तो एक बनता ही है। बस इस वीडियो पे मेरे को ज़्यादा लाइक्स नहीं चाहिए, सिर्फ एक दिन के सिर्फ 500 लाइक चाहिए। और मैं आपको वीडियो इसी तरह से समझा समझाते हुए आपको हर एक वीडियो लाता रहूँगा और इससे भी बेहतर बेहतर डिज़ाइन लेके आऊँगा। और दोस्तों मैं कुछ मेरे दोस्तों को जो कमेंट आ रहे हैं कि आप कुछ पेंट के बारे में बताओ, तो मैं उसके ऊपर कुछ वीडियो बनाने जा रहा हूँ। हो सकता है इसके बाद आपको वो वीडियो किसी भी पेंट के ऊपर आपको समझाने के लिए मैं डाल सकता हूँ। तो दोस्तों ये कैसी वीडियो लगी कमेंट में बताएं मुझे, और सब्सक्राइब ज़रूर करके जाएं और लाइक और कमेंट तो ज़रूर करें। कमेंट करके तो मुझे बता ही दें कि आपकी वीडियो किस तरह की लगी, अच्छी लगी या फिर ख़राब।